दोस्तों आज के समय की बात करूँ तो सबसे खतरनाक जानवर शेर कहा जाता है, पर आज से करोड़ों साल पहले ऐसा नहीं था। आज मैं आपको प्राचीन काल के 5 ऐसे खतरनाक जानवरों के बारे में बताऊंगा जिनको धरती पे ना रहना ही सही है, जो कि मानव जाति को खत्म करने में देर नहीं लगाएंगे। नंबर 5, मेगलानिया। ये छिपकली इतनी भयानक और खतरनाक थी कि जिसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। ये विशाल छिपकली 30,000 करोड़ साल पहले धरती पर रहती थी। ये छिपकली छोटे-मोटे जानवरों को नहीं खाती थी, बल्कि बड़े-बड़े जानवरों का शिकार करती थी। इस छिपकली की हाइट लगभग 35 फीट तक हुआ करती थी, जो कि हमें इस बात से पता चल गया है कि ये कितनी खतरनाक हो सकती है। और इसे प्राचीन समय का सबसे खतरनाक जानवर भी कहा जाता था। अगर इसके सामने कोई भी जीव या जानवर आ जाता है तो उसे मारने में पल भर का समय नहीं लगाते थे। इसके सूंघने की शक्ति इतनी तेज थी कि जो मीलों दूर से अपने शिकार का पता लगा लेता था। नंबर 4, स्काइलोडोन। ये इस धरती का सबसे खतरनाक और आम बाघों में सबसे बड़ा बाघ माना जाता था, जो कि बड़े-बड़े जंगलों में रहता था और इसका वजन 400 किलो तक का था। ये जानवर साउथ अमेरिका के आसपास इलाकों में रहते थे। ये जानवर जुरासिक समय का सबसे फुर्तीला जानवर भी कहा जाता था। इस जानवर का जंगल में इतना खौफ था कि कोई भी दूसरा जानवर इससे भिड़ने के बारे में सोच नहीं सकता था। और इसकी एक खास बात यह थी कि ये झुंड में रहते थे। नंबर 3, एंड्रयूसर्चस। वैज्ञानिक की माने तो ये जानवर करोड़ों साल पहले धरती से विलुप्त हो चुके थे, जो कि बेहद खतरनाक और मांसाहारी जानवर थे और इनके कंकाल भी ढूंढे गए हैं, जो कि काफी बड़े थे। ये जानवर इतने खतरनाक थे कि जिसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। इनके जबड़े के बारे में बात करूँ तो इतने तगड़े हुआ करते थे जो कि पल भर में इंसान और जानवर के मांस को फाड़ सकते थे। ये जानवर खतरनाक होने के अलावा गुस्सैल भी हुआ करते थे और सभी जानवर इस खतरनाक जानवर से दूर ही रहते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि ये खतरनाक जानवर हमें मारने में ज़्यादा समय नहीं लेगा। नंबर 2, कैप्रोसूचस। ये जानवर कुछ इस तरह दिखता था कि इसका ऊपरी का हिस्सा यानी इसका सिर मगरमच्छ की तरह होता था और इसके नीचे का हिस्सा किसी डायनासोर की तरह दिखाई देता था। ये लगभग 20 फुट जितने लंबे हुआ करते थे और ये आज से लगभग 9 से 10 करोड़ साल पहले अफ्रीका में पाए जाते थे। ये बहुत ही खतरनाक जानवर हुआ करते थे।
अगर ये जिस शिकार को पकड़ लेते तो इस जानवर से छुड़ा पाना नामुमकिन के बराबर था। नंबर 1 परमोनोस्कॉर्पियन। इस बिच्छू के बारे में सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये बिच्छू इंसानों के मामले में काफ़ी बड़े हुआ करते थे और इसके कंकाल ढूंढे जा चुके हैं, जो स्कॉटलैंड पहाड़ों के नज़दीक मिला। सोचो दोस्तों, छोटे बिच्छू इंसानों पे इतने भारी पड़ जाते हैं कि जिसका दर्द सहन नहीं किया जा सकता। अगर इन बड़े बिच्छू का हमला होता है तो इंसानों को धरती से साफ होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। अच्छा हुआ दोस्तों, ये बड़े बिच्छू धरती से विलुप्त हो चुके हैं, नहीं तो मानव जाति का नामो निशान नहीं होता। दोस्तों, आपको इस वीडियो में प्राचीन काल के सबसे खतरनाक जानवर कौन से लगे, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को मेरी तरफ से धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर दबा लेना, क्योंकि जो भी नई वीडियो बनाऊंगा वह सबसे पहले आपके पास जाएगी। आप सभी देशवासियों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।